नमस्कार दोस्तों मैं गौरव एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने हेल्पिंग गौरव यूटूब चैनल पर दोस्तों जैसा कि आप लोग को परता है कि आज शॉम बार और शॉम बार के दिन में एक न्यू टेस्टरिस को लॉंच क चाते हैं तो अभी आप इस वीडियो के डिस्केप्शन बॉस पुझाए वहां आपको लिखावा दिखेगा बेल्ट्रॉन इस्टिनोग्राफर टेस्रिस 39 लिंक उस लिंक पर दोस्तों आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद अपना नाम डिस्टिक और इमेल आईडी को आप बहुत ही अच्छे तरीके से डालिएगा नेक्स्ट किजिएगा उसके बाद दोस्तों आपको 30 प्रश्ण दिख जाएगा 30 प्रश्ण में 300 का जवाब देना अनिवार है आप 30 प्रश्ण को टिक करके उसके बाद आप जो है सम्मिट कर दिजएगा ध्यान से आप लोग सम्मिट किजएगा ताकि आपको रिजल्ट भी जो है मिल सके दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग टेस्टरिज 39 में जरूर जुड़ेंगे साथ या दोस्तों इस टेस्टरिज में वो सभी लोग जुड़ सकते हैं जो केंप्यूटर के छेतर में त्यारी कर रहे हैं चाहे आने वाले संडे के 11 बच कर 69 मिनट पी एम यानि की रात्री तरह काम करेगा और ठीक एक दिन के बाद आप लोग को रिजल्ट मिल जाएगा दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सारा कुछ समझ गये होंगे तो चली दोस्तों आप हम लोग वीडियो पर आगे बढ़ते हैं और टेस्रिस 38 के टॉप 10 रिजल्ट को जानते हैं उससे पहले दोस्तों मैं एक अवस्यक सुचना आप लोग को देना चाहूंगा कि एक ऐसे स्टुडेंट मुझे जो है कॉल कर रहे थे जो टेस्रिस में जुड़े थे कि सर मुझे पिछले तीन टेस्रिस चार टेस्रिस का रिजल्ट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा उनका मैं इमेल एडी लिया और सारा कुछ चेक किया दोस्तों टेस्रिस वो 38 में नहीं जुड़े हैं और नहीं 37 में 36 में 35 में जुड़े थे पता नहीं वो कैसे सम्मिट कर रहे थे उनका एक्जाम समिट हुआ ही नहीं था तो ऐस से में आपका रिजल्ट आप तक नहीं पहुच पाएगा क्योंकि अपने एक्जाम ही नहीं दिया है तो मैं आपको रिजल्ट कहां से दूंगा तो इस चीच का आप लोग ध्यान रखिएगा कि मेरे तरफ से गल्तियां जो है बहुत कम चांसे होती है कि मैं यहां से कोई भी गल्ति करूं क्योंकि दोस्तों सारा चीज़ जो आप बोल सकते हैं कि step by step होता और उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है अगर आपके द्वारा गल्ति किया गया है तो फिर आपको रिजल्ट नहीं पहुचेगा इस बात को आप लोग समझ लिजिए तो दोस्तों उम्म का बोल सकते हैं कि वो top ten में नहीं आपाए हैं लेकिन दोस्तों काफी वो लोग मैनत कर रहे हैं उनमें इसे नाम मैं लेना चाहूंगा कुछ student का उसमें रजनी जी जो पटना से विलांग करते हैं मोनु कुमार हैं जो खगलिया से विलांग करते हैं मिरतुंजे जहा जी हैं सिंडु कुमार जी हैं, जो नालंदा से विलॉंग करते हैं, जो दर्भंगा से विलॉंग करते हैं, कुमार सौरब जी हैं, जो आरा से विलॉंग करते हैं, सभीता जी हैं, जो पटना से पिरंकायादब जी हैं, जो सारन से, धरमेंद्र कुमार जी हैं, जो मदुबनी से सब्सक्राइब कर ले और साथिशाथ बगल के बैल आपन को दवाना बिलकुल ना बोले साथिया दोस्तों आप में इस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लिज़ेगा मेरा यूजर इन्यम है helping underscore गौरव या फिर दोस्तों आपको मेरे इस्टाग्राम आईडी का लिंग इसी वीडियो के description box पर मिल जाएगा साथिया दोस्तों अगर आप क्यूप लिए अपडेट चाहते हैं चाहे वो बेल्टरॉन का हो या फिर आप बेल्टरॉन इस्टिनोग्राफर के टेस्टरिस का हो टॉप नाइन की बात करें तो टॉप नाइन में खुशी सिंग राजपूर जी है जो भोजपूर आरा से विलोंग करती है और ब्रेकेट में उनका भिलेज भी डाला हुआ है लेकिन मैं भिलेज का नाम बिल्कुल नहीं लोगा तो दोस्तों 30 में से उनका 23 नमबर आया है और परसेंटेज की बात करें तो 76.66% मार्स एचीव की हुई है खुशी सिंग राजपूर जी वहीं दोस्तों टॉप 8 की बात करें तो टॉप 8 में पंकज यादब जी है जो आजमगर से विलोंग करते हैं 30 में से 23 नमबर आया के उनका परसेंटेज जो है वह 76.66% मार्स एचीव की हुई है वहीं दोस्तों टॉप 7 की बात करें तो टॉप 7 में रोहन कुमार राना जी है जो मीठापुर पतना से विलोंग करते हैं 30 में से 24 नमबर आया के 80% मार्स एचीव की है दोस्तों यहां पर मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा कि कोई भी स्टूडेंट जो है मुझे नहीं लगता है कि उनको पूरा डिटेल्स डालना जरूरी है क्योंकि हो सकता है बाद में उनको ही कोई प्रॉब्लम हो मुझे नहीं पता लेकिन फिर भी दोस्तों जो खासकर विलेज का नाम होता है वो आप बोल सकते हैं बहुती अंतिम चरन में चला गया तो मैं उनका नाम लेने से ज़्यादा तर बचता हूं बाकि कुछ-कुछ का कभी-कभी नाम ले भी लेता हूं तो दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टॉप 6 की तो दोस्तों टॉप 6 में जो हैं वो दिलिप कुमार शिना जी हैं जो नावादा से विलॉंग करते हैं और 30 में से 24 नमबर लाके उनका भी 80% मार्स आया हुआ है वह दोस्तों टॉप 5 की बात करें तो टॉप 5 में मोहमद जावाद जी हैं जो दर्भंगा से विलॉंग करते हैं और 30 में से 24 नमबर लाके 80 यानिकी 80% मार्स आचीव किये हुए हैं वह दोस्तों टॉप 4 की बात करें तो टॉप 4 में विकास कुमार जी हैं जो सहरसा से विलॉंग करते हैं 30 में से 25 नमबर इनका आया हुआ है परसेंटेज की बात करें तो 83.33% मार्स आचीव किये हुए हैं वह दोस्तों टॉप 3 की बात करें तो टॉप 3 में नायक जी हैं जो आरा से विलॉंग करते हैं 30 में से इनका 26 नमबर आया है परसेंटेज की बात करें तो 86.66% मार्स एचीव किये हुए है नायक जी जो आरा से विलॉंग करते हैं टॉप टू की बात करें तो टॉप टू में राजेस कुमार जी है जो भागलपूर से विलॉंग करते हैं और 30 में से 27 नमबर लाके 90 यानि की 90% मार्स एचीव किये हैं वहीं दोस्तों बेल्टरॉन स्ट्रिणोगराफर टेस्टरिस 38 के टॉप वन में जो है उनका नाम है परलाज कुमार जी है पटना से विलॉंग करते हैं और दोस्तों इनका 30 में से 28 नमबर लाया हुआ है परसेंटेज की बात करें तो 93.33% मार्स एचीव किये हैं कौन तो टॉप वन में जो है परलाज कुमार जी जो पटना से विलॉंग करते हैं और 30 में से 28 नमबर लाया है दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको रिजल्ट जानकर काफी खुसी मिली हो सभी स्टुएंट को मैं ही काना चाहूंगा कि आप लोग कंटिन्यू टेस्ट रिज में जुड़ते रहिए आप लोग का स्टिनोग्राफर का एक्जाम 100% नहीं तो 95% तो निकलेगा ही निकलेगा अगर आप लोग अभी से जो है कंटिन्यू जुड़े रहिएगा और काफी आप लोग मेहनत करते रहिएगा जिनका जो प्रशन गलत होता है उनको जैसे रिजल्ट उनके इमेल पर जाता है उनको आप लोग रट लिजिए ये मेरी आपको सला रहेगी उसके बाद तो 100% एक अगली वीडियो में जाते आते एक बार फिर से मैं आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार हल्पिंग और यूटूब चैनल पर विजिट किये हैं तो भी आप हल्पिंग और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ शाथ बगल